नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग सात से चैप्टर नंबर ट्वेल्व। जी, वर्ग सात से पाठ संख्या बारह, जिसका नाम है सूरज एंड टूटू। जी, जिसका नाम है सूरज एंड टूटू। बच्चों, यह जो चैप्टर है ना, ये पूर्ण रूप से वाटर एनिमल्स पे है, जलीय जीवों पे है। तो आइए इस पाठ की शुरुआत करते हैं। बच्चों, लिखा हुआ है कि on the bank of the river Ganga. ये जो बच्चों आप देख रहे हैं ना, ये जो बच्चों आप देख रहे हैं बैंक, इस बैंक का अर्थ होता है नदी का किनारा। On the bank of the river Ganga, Ganga नदी के किनारे। देयर इज अ विलेज, एक गांव है। देयर इज अ विलेज, एक गांव है कॉल्ड सबलपुर, जिसको सबलपुर कहा जाता है। मतलब गंगा नदी के किनारे एक गांव है जिसको सबलपुर कहा जाता है। There lived a fisherman, there lived a fisherman, वहाँ पर सबलपुर में देयर लिव्ड मतलब रहता था, ए फिशरमैन एक मछुआरा, मछली पकड़ने वाला रहता था। मंगल, उसका नाम मंगल था। विथ his son सूरज, जो कि अपने पुत्र सन सूरज के साथ रहता था। They use to go fishing every day, they use to go मतलब वे जाया करते थे, यूज टू गो मतलब वे जाया करते थे, गो फिशिंग मतलब मछली पकड़ने, एवरी डे मतलब प्रत्येक दिन, वे प्रत्येक दिन मंगल अपने बेटे सूरज के साथ प्रत्येक दिन मछली पकड़ने जाया करता था। One day Mangal fell ill, एक दिन Mangal fell ill, fell ill मतलब बीमार पड़ गया, एक दिन मंगल बीमार पड़ गया। So Suraj had to fish alone, बच्चों सो का मतलब होता है इसलिए, सूरज हैड टू फिश इसलिए सूरज को मछली पकड़नी पड़ी, एलोन, एलोन का मतलब होता है अकेला, यहाँ बच्चों फिश का मतलब होता है मछली पकड़ना। So Suraj had to fish alone, इसलिए सूरज को अकेले मछली पकड़नी पड़ी। Since the river was rough, since का मतलब होता है चूंकि, since the river was rough that day, चूंकि उस दिन नदी अशांत थी, नदी में धारा तेज थी। हाई वेव्स ऊंची ऊंची तरंगे, हाई वेव्स का मतलब होता है ऊंची ऊंची तरंगे। टर्न मतलब पलट दी, हिज बोट उसकी नौका को अपसाइड डाउन यानी ऊपर के हिस्से को नीचे की तरफ, मतलब since the river was rough that day, चूंकि जिस दिन सूरज मछली पकड़ने अकेले गया था ना, उस दिन नदी अशांत थी, हाई ऊंची लहरों ने इसके नौका को पलट दिया और पानी में डुबो दिया।
Suraj did not know how to swim, Suraj को पता नहीं था। सूरज did not know, सूरज को पता नहीं था, how to swim, कैसे तैरा जाए, मतलब सूरज को तैरना आता नहीं था। ही क्राइड फॉर हेल्प, तब सूरज ने मदद की मांग की, बचाओ बचाओ। ही क्राइड फॉर हेल्प, सूरज ने कहा बचाओ बचाओ, मदद के लिए चिल्लाया। And continued to struggle for life, और कंटिन्यू का मतलब होता है जारी रखना, या स्ट्रगल का मतलब होता है संघर्ष, और लाइफ का मतलब जीवन। और अपने जीवन को बचाने की संघर्ष में सूरज लगा रहा और मदद की गुहार लगाता रहा। सडनली, अचानक, सडनली का मतलब होता है बच्चों अचानक। सडनली ही फेल्ट, उसने महसूस किया, ये फील का दूसरा रूप है। अचानक ही फेल्ट, उसने महसूस किया, समथिंग मतलब कुछ चीज, बीनीथ मतलब नीचे, the water pushing him towards the bank. अचानक सूरज ने महसूस किया समथिंग बीनीथ द वाटर, पानी के नीचे कुछ महसूस किया, पुशिंग हिम जो इसको पुश कर रहा था, मतलब ऊपर की ओर धकेल रहा था, टुवर्ड्स द बैंक जो इसको नदी के किनारे की तरफ ढकेल रहा था, ऐसा कुछ सूरज ने महसूस किया। सूरज चूंकि पानी में डूब रहा था, जीवन के लिए संघर्ष कर रहा था, मदद की गुहार लगा रहा था, अचानक इसने पानी के नीचे कुछ महसूस किया जो इसको धक्का दे करके किनारे की तरफ लेकर के जा रही थी। ही वाज अफ्रेड, अफ्रेड मतलब भयभीत, सूरज डर गया था। As he looked down, as का मतलब ज्यों ही, ही लुक्ड डाउन ज्यों ही सूरज ने नीचे की ओर देखा, लुक्ड डाउन ज्यों ही सूरज ने नीचे की ओर देखा, he found a fish like creature, इसने एक फिश लाइक यानी मछली के जैसे, क्रिएचर का मतलब जीव होता है, प्राणी होता है। जब इसने नीचे देखा सूरज ने पानी में, he found a fish like creature, तब इसने एक मछली के जैसे जीव को देखा, that had saved his life, जिसने इसके जीवन को बचाया था, पानी में डूबने से बचाया था। इट वाज ए डॉल्फिन, वह डॉल्फिन थी बच्चों। सूरज थैंक्ड हिम, सूरज ने उसको धन्यवाद दिया, किसको? डॉल्फिन को। दस, दस का मतलब होता है इस प्रकार। ए फ्रेंडली कॉन्वर्सेशन, बच्चों कॉन्वर्सेशन का मतलब होता है वार्तालाप या बातचीत। जैसे ही सूरज ने डॉल्फिन को धन्यवाद दिया, a friendly conversation between them began. Between them मतलब के बीच, डॉल्फिन और सूरज के बीच ए फ्रेंडली कॉन्वर्सेशन, एक मित्रवत बातचीत बिगेन, शुरू हो गई। तो सूरज ने शुरू किया क्या? Thank you kind fish for saving me, ए दयालु मछली मुझको बचाने के लिए, मेरे जीवन को बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। डॉल्फिन क्या कहती है सुनिए, I am not a fish, मैं मछली नहीं हूँ। I am Gangu, the dolphin, मैं गंगू हूँ, मतलब डॉल्फिन ही थी लेकिन वो कह रही है कि मेरा नाम गंगू है। I am Tutu's mother, मैं टुट्टू की माँ हूँ। सूरज, आई सी, ओ अब समझा। She is swimming beside you, वह तुम्हारे बगल में तैर रहा था। She is swimming beside you, वह तुम्हारे बगल में तैर रही है। Gangu, yes she is pretty but very talkative, हाँ बहुत सुंदर है वह, बट वेरी टॉकेटिव। बच्चों टॉकेटिव का मतलब बातूनी होता है, जो बहुत बक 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 करता है ना उसको बतूनी बोलते हैं। तो हाँ हाँ बहुत सुंदर है लेकिन बहुत बतूनी है। अब सूरज क्या पूछता है सुनिए, can we be friends Tutu, अरे टुट्टू क्या हम लोग मित्र बन सकते हैं? Can we be friends, क्या हम दोस्त बन सकते हैं? Oh sure, what is your name. Tutu कहता है हाँ हाँ, ओ श्योर, हाँ हाँ क्यों नहीं, हम लोग मित्र बन सकते हैं। What is your name, तुम्हारा नाम क्या है? टुट्टू ने पूछा, डॉल्फिन ने पूछा। सूरज क्या कहता है सुनिए, I am Suraj and I live in the village nearby, मेरा नाम सूरज है and I live in the village nearby, और मैं बगल के ही गांव में रहता हूँ। नियर बाई मतलब बगल के। I am सूरज, मैं सूरज हूँ, and I live in the village nearby, और मैं बगल के गांव में ही रहता हूँ। Tutu, oh my mother has told me about you, हाँ हाँ my mother has told me, मेरी माँ ने मुझे बताया अबाउट you, तुम्हारे बारे में, मेरी माँ ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया है। You come to fish with your father, you come, तुम आते हो, टू फिश मछली पकड़ने, विथ your father, तुम अपने पिताजी के साथ मछली पकड़ने आते हो, मेरी माँ ने मुझको बताया है। सूरज, यस I do, हाँ मैं मछली पकड़ने आता हूँ। यस I do, हाँ मैं अपने पिताजी के साथ मछली पकड़ने आता हूँ। Tell me what a dolphin is, लेकिन सूरज पूछता है, डॉल्फिन के बारे में जानना चाहता है, बड़ा क्यूरियस है, बड़ा ईगर है बच्चों, बड़ा ये, अ, जानना चाहता है। टेल मी what dolphin, बताओ कि डॉल्फिन क्या होती है। I have not heard about you before, मैंने तुम्हारे बारे में, मतलब मैंने डॉल्फिन के बारे में बिफोर, इसके पहले कभी कुछ सुना नहीं है, कुछ जाना नहीं है, मैंने कुछ भी मुझे नहीं पता किसके बारे में, डॉल्फिन के बारे में, इसलिए मुझे बताओ what a dolphin is, कि डॉल्फिन क्या होती है। Tutu, though I look like a fish, Tutu बता रहा बच्चों, दो यद्यपि I look like a fish, यद्यपि मैं मछली की तरह ही दिखती हूँ। Tutu, though I look like a fish, यद्यपि मैं मछली की तरह ही दिखती हूँ, I am a mammal just like you, जैसे आप लोग हो ना वैसे मैं भी मैमल हूँ। बच्चों मैमल का मतलब होता है कि वैसे जीव जो अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं उनको मैमल बोलते हैं, स्तनपायी बोलते हैं। यानी जिस तरह से इंसान अपने छोटे बच्चों को दूध पिलाता है ना, वैसे मेरी माँ भी मुझको दूध पिलाती है। तो जैसे तुम लोग हो वैसे ही जीवधारी हम लोग भी हैं, मैमल हैं, स्तनपायी हैं।
I breathe through, I breathe air, मैं भी ब्रीद एयर हवा सांस में लेता हूँ, through the blow hole, you can see it on my head, तुम मेरे सर पे देख सकते हो ना, जो होल है, जो छेद है, उसी के द्वारा मैं भी हवा श्वास में लेता हूँ। Suraj, are you a mammal? Suraj पता Tutu से, are you a mammal, क्या आप स्तनपायी हो, क्या आप अपने बच्चे को दूध पिलाती हो? यस I am, हाँ हाँ मैं स्तनपायी हूँ। We are not born out of eggs, हमारा जन्म अंडों से नहीं होता, जैसे मुर्गा मुर्गी का होता है ना, जैसे अन्य पक्षियों का होता है, तो we are not born out of eggs, यानी हमारा जन्म आउट ऑफ एग, अंडों से नहीं होता। We are born and fed like you, हम लोगों का जन्म भी आप ही इंसानों की तरह होता है, और जैसे आप लोगों को फीड खिलाया जाता है, दूध पिलाया जाता है, वैसे ही हम लोगों को भी खिलाया और दूध पिलाया जाता है। हम लोग बिल्कुल आप ही की तरह हैं, Tutu ने सूरज से कहा। Do you live only in the Ganga? फिर सूरज पूछता है कि क्या आप लोग सिर्फ गंगा में ही रहते हो? Do you live only in the Ganga, क्या आप सिर्फ गंगा में ही रहते हो? Tutu no, as men live in many countries, नहीं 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 नहीं, एज जैसे men live in many country, जैसे लोग बहुतेरे देशों में रहते हैं, बहुत सारे देशों में रहते हैं, we also live in various rivers and seas, उसी प्रकार से we also हम लोग भी लीव रहते हैं, इन वेरियस मतलब अनेकों, रिवर्स मीन्स नदियाँ, सीज मतलब सागर और समुद्र। जैसे इंसान बहुत सारे देशों में रहता है, उसी प्रकार से हम लोग भी बहुत सारी नदियों और सागरों महासागरों में रहते हैं। वी आर फाउंड, हम लोग पाए जाते हैं, Tutu कह रहा है वी आर फाउंड, हम लोग पाए जाते हैं, in the north and far eastern seas, हम लोग उत्तरी सागर और सुदूर पूर्वी सागर में भी पाए जाते हैं। We also live in the Black and the Baltic seas, हम लोग वो काला सागर, बाल्टिक सागर में भी हम लोग रहते हैं। माई कजन्स, मेरे भतीजे, who live in the sea, जो सागरों में रहते हैं, समुद्रों में रहते हैं, महासागरों में रहते हैं, grow up to several metres, बढ़ करके कई मीटर लंबे हो जाते हैं। Tutu कहता है कि मेरे जो कजन्स हैं ना, जो सी में रहते हैं, मतलब समुद्र में रहते हैं, सागर में रहते हैं, ग्रो अप बढ़ते हैं, टू सेवरल मीटर्स, बढ़ करके कई मीटर लंबे हो जाते हैं। अब सूरज क्या पूछता है सुनिए, सूरज पूछता है कि are you all black in colour, क्या आप सर से लेकर के पूंछ तक बिल्कुल काले ही रहते हो? Are you all black in colour, क्या आपका रंग काला होता है? Tutu no, my cousins are black on the top and their belly is white. नहीं नहीं, मेरे जो कजन्स हैं, यानी मेरी तरह जो अन्य डॉल्फिन्स हैं ना, आर ब्लैक ऑन टॉप, यानी उनका ऊपरी हिस्सा काला होता है, and their belly is white, और बेली का मतलब होता है बच्चों पेट, उदर, और उनका जो पेट होता है ना वो सफ़ेद होता है।
यानी ऊपरी हिस्सा काला होता है और पेट वाला हिस्सा सफ़ेद होता है। टूटू ने बताया कि हम जो डॉल्फिन्स हैं, हमारा टॉप ऊपरी हिस्सा काला होता है और निचली हिस्सा, पेट वाला हिस्सा जो होता है ना, ये सफ़ेद होता है। आगे फिर पूछता है Suraj, do you also eat like us, क्या आप लोग भी हमारी ही तरह खाते हो जैसे हम लोग चबा चबा करके भोजन खाते हैं? Do you also eat like us, क्या आप भी हम ही लोगों की तरह खाते हो? नो, नहीं। टुट्टू कह रहा है नहीं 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 नहीं, हम लोग आपकी तरह नहीं खाते। Though we have about 140 needle like teeth, दो का मतलब होता है बच्चों यद्यपि, यद्यपि वी हैव हमारे पास है about 140 needle like teeth, यद्यपि हमारे पास सुई की तरह 140 दांत होते हैं। यद्यपि हम लोगों के पास, टुट्टू कह रहा है डॉल्फिन के पास 140 निडल लाइक टीथ, सुई की तरह दांतें होती हैं। वी यूज इट, हम इनका उपयोग करते हैं to catch and hold fish, मछली को पकड़ने और उसे मुंह में बनाए रखने के लिए हम लोग इन निडल लाइक टीथ का उपयोग करते हैं। We don't chew, chew का मतलब चबाना होता है बच्चों। We don't chew like you, हम आपकी तरह भोजन को चबाते नहीं हैं। We swallow our food, swallow का मतलब निगल जाना, हम लोग अपने भोजन को चबाते नहीं हैं। वी स्वेलो आवर फूड, हम लोग अपने भोजन को निगल जाते हैं। टूटू डॉल्फिन बता रहा है। फिर सूरज क्या कहता है सुनिए, do you talk among yourselves as we do, कह रहा है डू यू टॉक, क्या आप बात करते हो, अमोंग योरसेल्व्स, क्या आप लोग आपस में बात करते हो, एज वी डू, जैसे हम लोग आपस में बात करते हैं, क्या तुम लोग भी वैसे आपस में बात करते हो? टुट्टू क्या कहता है, डॉल्फिन के द्वारा क्या कहा गया सुनिए, अंडर वाटर, पानी के नीचे, वी प्रोड्यूस, हम लोग उत्पन्न करते हैं, क्लिकिंग साउंड, यानी खट खट खटाक की आवाज़, खटाक की आवाज़ उत्पन्न करते हैं, एंड व्हिसल्स, और हम लोग सीटी भी बजाते हैं। जब सूरज ने पूछा कि अरे टुट्टू भाई, क्या तुम जैसे हम लोग बात करते हैं वैसे तुम लोग भी बात करते हो, तो टूटू कहता है अंडर वाटर, पानी के नीचे, we produce clicking sounds and whistles, हम लोग क्लिकिंग साउंड्स, खट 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 की आवाज़ निकालते हैं, एंड व्हिसल्स, और सीटी भी बजाते हैं। आगे सुनिए क्या होता है। आगे कहता है कि वी डू हैव आईज, हमें भी आंखें होती हैं, वी डू हैव आईज यानी हमें भी आंखें होती हैं, but we can't see like you, लेकिन हम लोग आपकी तरह देख नहीं सकते। डॉल्फिन का कहना है कि आंखें तो हमें भी होती हैं, लेकिन हम जैसे आप देखते हो ना, वी कांट सी, हम नहीं देख सकते, लाइक यू, आपकी तरह। We find our food by sound, हम लोग अपना भोजन साउंड यानी आवाज़ के द्वारा प्राप्त करते हैं। हम लोग आंखों से देख करके शिकार नहीं करते, आवाज़ सुन करके शिकार करते हैं, आवाज़ के द्वारा हम लोग भोजन की प्राप्ति करते हैं। We make We make clicking sounds, यानी हम लोग खट खट खटाक की आवाज़ अपने मुंह से निकालते हैं। And listen to the echo produced, और वही आवाज़ जब पानी से टकरा करके जब गूंज बनती है ना बच्चों, तो उसी आधार पे हम लोग सुनते हैं और अपना शिकार करते हैं और अपने भोजन की प्राप्ति करते हैं। आगे क्या कहता है सूरज, सुनिए। Tell me something more about you, अरे अपने बारे में कुछ और बताओ। Tell me something more about you, अरे अपने बारे में कुछ और बताओ। सूरज ने टूटू से कहा। सूरज चूंकि क्यूरियस था, जानना चाहता था, इसलिए पूछ रहा है। सुनिए, लाइक you, डॉल्फिन के द्वारा कहा जा रहा है, टुट्टू के द्वारा कहा जा रहा है कि लाइक you, तुम्हारी तरह, वी टू असेंबल, हम लोग भी, वी टू, हम लोग भी, असेंबल, इकट्ठा होते हैं, टू हेल्प वन अनदर, यानी तुम लोगों की तरह जैसे इंसान लोग इकट्ठा होकर के एक दूसरे की मदद करते हैं ना, वी टू असेंबल, हम लोग भी इकट्ठा होते हैं, to help, to help one another, एक दूसरे की मदद करने के लिए हम लोग भी इकट्ठा होते हैं। We also move together to eat fish, हम लोग भी मछली खाने के लिए, मछली पकड़ने के लिए मूव टुगेदर, एक साथ ही आगे बढ़ते हैं। If any dolphin is in danger, यदि कोई डॉल्फिन खतरे में पड़ जाए, इफ एनी डॉल्फिन, अगर कोई डॉल्फिन इज इन डेंजर, खतरे में पड़ जाए ना, वी रश, हम लोग तेजी से जाते हैं, रश का मतलब तेजी से जाना, we rush to help it, हम लोग तेजी से उसके पास उसकी मदद के लिए जाते हैं, जैसे आप लोग जाते हो। फिर सूरज पूछता कि व्हाट आर द डेंजर्स, अरे टूटू किन खतरों की बात कर रहे हो, अरे टूटू डॉल्फिन किन खतरों की बात कर रहे हो आप। अब सुनिए, this great river Ganga is our home. अरे सुनो टुट्टू, सूरज कह रहा है कि व्हाट आर द डेंजर्स, वे कौन से खतरे हैं जिनकी तुम बात कर रहे हो। तो टुट्टू कहता है, डॉल्फिन के द्वारा कहा जा रहा है, this great river Ganga is our home, यह जो भारत की जो महानदी गंगा है ना, यह हमारा घर है। But it is being polluted, लेकिन इसको प्रदूषित किया जा रहा है। But it is being polluted, लेकिन अब गंगा को प्रदूषित किया जा रहा है। इट कॉजेज एलिमेंट्स, कॉज का मतलब होता है होना और एलिमेंट्स का मतलब होता है बीमारी। इट कॉजेज एलिमेंट्स, इससे बीमारियां होती हैं, नदी प्रदूषित हो रही है। इट कॉजेज एलिमेंट्स, इससे बीमारियां होती हैं। The fisherman also create problem for us, जो मछुआरे होते हैं ना, क्रिएट का मतलब उत्पन्न करते हैं, प्रॉब्लम्स मतलब समस्याएं, यानी मछुआरे भी हमारे लिए समस्या उत्पन्न करते हैं। यानी प्रदूषण के कारण बीमारियां होती हैं, एक वह समस्या है, और दूसरी समस्या मछुआरे भी हमारे लिए समस्या हैं। माय फादर डाइड, मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई, टुट्टू के द्वारा कहा जा रहा है माय फादर डाइड, मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई। व्हेन ही वाज ट्रैप्ड, जब वो फंस गए थे, इन ए बिग नेट, जब एक बड़े एक मछुआरे के बड़े जाल में जब मेरे पिताजी फंस गए थे ना, तो मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई थी। तो प्रदूषण के साथ साथ मछुआरे भी हमारे लिए खतरा हैं।
अब क्या हो रहा है, Gangu come Tutu, Suraj is getting late. अब देख गंगू जो डॉल्फिन टुट्टू की माँ थी ना, वो कह रहे अरे Tutu Suraj is getting late, Suraj को देर हो रही है। गेट लेट मतलब देर होना, सूरज को देर हो रही है। टुट्टू ओके मदर, ठीक है माँ। Suraj I must go now, अब मुझे जाना चाहिए। My mother is calling me, मेरी माँ मुझे बुला रही है। सी यू अगेन, अरे फिर मिलेंगे सूरज। तो सूरज कहता है ओके ठीक है, सी यू अगेन, मैं भी तुमसे फिर मिलूंगा। इस प्रकार से बच्चों एक डॉल्फिन और एक इंसान टूटू और सूरज के बीच ये जो फ्रेंडली कन्वर्सेशन था ना, ये समाप्त हुआ। तो वर्ग सात की ये चैप्टर बच्चों अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों से भी शेयर करें, अपने सुझाव भी दें। और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलें जय हिंद।